Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज हम लोग एक बहुत ही सुंदर जगह को एक्सप्लोर करने वाले हैं जो कि Bhubaneswar में ही है और उस जगह का नाम है मिशन शक्ति बाजार, जो कि अभी रिसेंटली इनाग्रेट किया गया है हमारे हॉनरेबल सीएम मिस्टर नवीन पटनायक जी के द्वारा। तो ये आपको गोपबंधु नगर में मिल जाएगा। डेल्टा स्क्वायर से अगर आप सीधा जाते हो तो ये आपको लेफ्ट साइड में ही दिख जाएगा। बहुत ही सुंदर तरीके से इसको बनाया गया है मिशन शक्ति बाजार। सो मिशन शक्ति के बारे में तो आप सबको थोड़ा बहुत पता ही होगा। odishagovernment के द्वारा एक बहुत ही सुंदर इनिशिएटिव था ये, वुमेन एम्पावरमेंट का एक रिप्रेजेंटेशन है ये मिशन शक्ति। तो मिशन शक्ति के सारे प्रोडक्ट्स पहले हम लोग छोटे-छोटे काउंटर्स में देखते थे या फिर मेले वगैरह में देखने के लिए मिलता था हम सबको, लेकिन इसके लिए एक प्रॉपर बाजार बनाया गया है अभी Bhubaneswar में, जैसे कि मैंने बताया और आप सबको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। जो भी सारे प्रोडक्ट्स मिशन शक्ति में बनाए जाते हैं वो सारा कुछ आपको यहीं इसी जगह पे एक साथ मिल जाएगा, तो आपको बार-बार किसी दूसरे जगह पे जाने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर चलिए देखते हैं कि मिशन शक्ति बाजार में आपको क्या-क्या चीज़ें मिल जाएंगी। सबसे पहले तो यहाँ की इंटीरियर की मैं बात करना चाहूँगी। बहुत ही ज़्यादा सुंदर तरीके से बनाया गया है और बुद्धा जी का काफ़ी अच्छा स्टैचू हमें देखने के लिए मिला। गणपति जी का बहुत ही बढ़िया स्टैचू वहाँ पे रखा हुआ था। और आप लोग इस वीडियो में देख ही सकते हो कि ये एक स्टूडियो जैसा दिख रहा था जहाँ पे आप लोग फोटोज़ वगैरह अच्छे खासे खींच सकते हो, वीडियोस थोड़ा बहुत कुछ बना सकते हो बाहर, क्योंकि बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो फिर अभी हम लोग जाएंगे अंदर और अंदर का नज़ारा भी आप सबको मैं दिखाऊंगी। सबसे पहले तो कॉर्नर में जाते ही हमें दिख गया Koraput Coffee का एक बहुत ही बढ़िया कैफे। यहाँ पे जाके आप लोग इवनिंग के टाइम पे कॉफ़ी वगैरह ले सकते हो एंड यहाँ पे रागी कुकीज़ एंड केक्स वगैरह भी बहुत अच्छे मिलते हैं, तो उसका भी आप लोग यहाँ पे मज़ा ले सकते हो। सिटिंग अरेंजमेंट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, फोटोजेनिक एम्बियंस भी है और उसके साथ साथ आपको एक बहुत ही बढ़िया वाइब भी देगा। तो यहाँ पे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ आप लोग टाइम स्पेंड कर सकते हो। Koraput Coffee का आउटलेट तो Bhubaneswar में अभी दो तीन जगह में ओपन हो गया है, लेकिन सारी जगह का जो वाइब है वो अलग-अलग है। तो एक कॉफ़ी हाउस का जैसे वाइब होना चाहिए ना, मुझे लगा कि यहाँ मिशन शक्ति बाजार में वो वाइब आपको मिल जाएगा, एकदम सा काम और थोड़ा चिलिंग वाइब। यहाँ पे कुछ कुछ कॉफ़ी का प्राइस भी मेंशन किया गया था, आप लोग वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो। देन गाइस, Koraput Coffee से जाने के बाद फिर ये चारों तरफ ऐसे हम लोग घूम के देख रहे थे कि किस तरह से इसको बनाया गया है एक्चुअली। तो हमने एक चीज़ नोटिस किया कि यहाँ पे ग्रीनरी को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया गया है। डिफरेंट कलरफुल फ्लावरिंग प्लांट्स भी है यहाँ पे, आप सब वो भी देख सकते हो। एक्चुअली हम ना घूमते घूमते पीछे के गेट के पास पहुंच गए थे। यहाँ पे एक छोटा सा गैलरी काइंड ऑफ बनाया गया था, तो वहाँ पे हमने थोड़ा सा वीडियो वगैरह बना लिया। ये छोटा सा स्टेज काइंड ऑफ हमें दिखा, शायद आगे जाके यहाँ पे और भी कुछ आप सबको देखने के लिए मिले। इसका कंस्ट्रक्शन अभी बाकी हो, मुझे इसके बारे में ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन ये पीछे वाला गेट था जहाँ पे शायद लोग नहीं जाते हैं।
देन गाइज हम लोग अभी एंटर करेंगे मिशन शक्ति बाजार के अंदर। क्या क्या चीज़ मिलते हैं क्या नहीं, ये आप सबको इस वीडियो में दिखाऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये है front view and, uh, Koraput coffee जहाँ पे है वहाँ उसी साइड में ही आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा। अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं एंड जैसे कि मैंने बताया कि इसको अभी रिसेंटली इनाग्रेट किया गया है 27 फरवरी 2024 को श्री नवीन पटनायक जी के द्वारा। देन हम लोग अंदर गए और अंदर जाने के बाद हम लोग ऐसे देखते ही रह गए, क्योंकि स्पेशली Bhubaneswar में मैंने कहीं पे नहीं देखा है कि कोई भी प्रोडक्ट को इतने ऑर्गेनाइज्ड मैनर में प्रेजेंट किया गया है। ये गवर्नमेंट का है लेकिन इतने सुंदर तरीके से इसको रखा गया है ना, तो आपको जाते ही मन करेगा मैं कुछ ना कुछ यहाँ से खरीद के ज़रूर लेके जाऊँ। उड़ीसा एक आर्टिस्टिक, अ, स्टेट है, मैं ये बोल सकती हूँ। और रघुराजपुर जैसे कि हमारा आर्ट एंड क्राफ्ट विलेज है उड़ीसा का, वहाँ पे मैंने ऐसे कारीगरी देखा था। बहुत ही सुंदर फेस आर्ट यहाँ पे रखा हुआ था एंड उसके साथ साथ आप अलग चीज़ें भी अपने घर के लिए ले सकते हो सजाने के लिए। जूट के बहुत सुंदर सुंदर बैग्स इधर मिल रहे थे और ये सारे गोल्डन ग्रास से बनाए गए थे, सबाई घास जो होता है उससे बनाए गए थे। सारी चीज़ों का प्राइस अलग अलग है, सबके ऊपर टैग लगाए गए हैं, तो वहाँ से आप लोग पता लगा सकते हो। गोल्डन ग्रास और सबाई घास से बनाए गए बहुत ही सुंदर सुंदर चीज़ें जैसे कि लाइट होल्डर्स, कंटेनर्स, छोटे छोटे मैट्स, ये सारा कुछ चीज़ें आपको वहाँ पे मिल जाएगा और अलग अलग साइज में भी अवेलेबल है। आप अपने हिसाब से खरीद के ला सकते हो। जूट का जो बैग्स थे ना वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगे मुझे। और यहाँ पे प्लांट होल्डर भी आपको मिल जाएगा और गोल्डन ग्रास के बारे में, बनाना फाइबर के बारे में, सबाई घास के बारे में यहाँ पे मेंशन किया गया है वॉल पे, अगर आप चाहते हो तो वो भी पढ़ सकते हो। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि जितना भी हम लोग मॉडर्न हो जाएं लेकिन वो रूट से हम लोग अभी भी कनेक्टेड हैं और इस मॉडर्न सोसाइटी में हम अभी भी एस्थेटिक वाइब ढूंढ रहे हैं। तो मिशन शक्ति शायद एक मीडियम है जिसके थ्रू हम लोग अपने ही स्टेट के नेचुरल सोर्सेज को यूज़ करके हमारे अर्बन लाइफस्टाइल में, सिविलाइजेशन में एक देसी तड़का लगा रहे हैं। देन हमें यहाँ पे टेराकोटा का भी काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे कलेक्शंस देखने के लिए मिला। एंड नॉर्मली ये सारा कुछ हमें मेले में ही या फिर कुछ एग्जीबिशन में देखने के लिए मिलता है, लेकिन अगर आप यहाँ पे जाते हो तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा ये सारा चीज़। अभी तो मिट्टी के बर्तन का भी बहुत ज़्यादा डिमांड हो गया है, तो अगर आप लोग चाहते हो तो ये सारा कुछ चीज़ें भी यहाँ से खरीद के ले सकते हो। देन ऐसे ही घूमते घूमते बीच में एक बहुत ही बढ़िया डाइनिंग का सेट हमें देखने के लिए मिला। ये पूरा डाइनिंग उन्होंने सजाया हुआ था ताकि लोगों को एक आइडिया भी आ जाए कि अगर ये सारी चीज़ वो लोग खरीद के लेते हैं तो अपने घर में कैसे सेटअप कर सकते हैं। ये सारे डाइनिंग का मैट्स मिल रहा था, बीच में एक सुंदर सा छोटा सा बोनसाई रखा गया था। देन ये फ्रूट कंटेनर भी कितना प्यारा था, आप लोग देख सकते हो। उसके साथ साथ ये सारे बॉल्स एंड कप्स हो या फिर, अ, सर्विंग ट्रेज हो, ये सारा कुछ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो आप लोग भी अपने दिमाग में अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके घर में ये कितना अच्छा लुक क्रिएट करेगा। देन ये वॉल हैंगिंग्स आप सबको इस वीडियो में दिख रहा होगा, जैसे कि हम लोग अभी घर पे ड्रीम कैचर्स लगा रहे हैं, उसी बेसिस पे ही उसको बनाया गया था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि ड्रीम कैचर्स भी बनाए जा सकते हैं ग्रास में।
Then guys यहाँ पे ना पीतल के बहुत सारे बर्तन रखे गए थे, यहाँ पे पत्थर के बनाए गए चीज़ें रखे गए थे। और पहले ज़माने में ये सारी चीज़ तो यूज़ किया जाता था हर घर में। वैसे अभी भी मेरे घर में ये पीतल का या फिर ब्रासेस का चीज़ें यूज़ किया जाता है खाना खाने के लिए या फिर खाना बनाने के लिए भी। अगर आपके घर में भी होता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ये है ब्लैक स्टोन जो कि उड़ीसा में स्पेशली पाया जाता है। तो अपने फैमिली के साथ आप लोग यहाँ पे ज़रूर आ सकते हो। और जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग पे ही बताया था कि बहुत सुंदर से इसको एकदम सिस्टमेटिक वे में रखा गया है सारी चीज़ों को, ताकि लोगों को पता चल सके कि यहाँ पे क्या क्या चीज़ मिलते हैं या फिर क्या क्या कलाकारी हमारे उड़ीसा में है। Then guys table के ऊपर आपको ऐसे दो बुक्स मिलेंगे जिसके थ्रू आप लोग जान सकते हो मिशन शक्ति के बारे में, उसके बैकग्राउंड के बारे में, किस तरह से इसको स्टार्ट किया गया, कितने लोग इधर काम करते हैं, क्या क्या चीज़ बनाए जाते हैं और कहाँ कहाँ से बनते हैं, ये सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस बुक्स के थ्रू मिल जाएगा। एंड गाइज और एक रिक्वेस्ट मैं करना चाहूँगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, बहुत सारा प्यार देना। एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर लो। एंड उसके साथ साथ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना और इतना शेयर करना कि ताकि लोगों को पता चल सके हमारे मिशन शक्ति बाज़ार के बारे में। Then हम लोग पहुंच गए स्पाइसेस के पास। यहाँ पे भरा भरा स्पाइसेस रखा गया था और ये सारे स्पाइसेस उड़ीसा में ही बनाए जाते हैं, घर के लेडीज़ ही बनाते हैं, तो अच्छे क्वालिटी के अच्छे प्रोडक्ट्स हमको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो जो भी आप सब खरीदना चाहते हो, चावल हो, दाल, कॉफ़ी बीन्स और उसके साथ साथ हल्दी वगैरह, ये सारा कुछ चीज़ें आपको यहीं पे ही मिल जाएगा। सो, ऐसा लगता है कि बाहर के प्रोडक्ट्स यूज़ करने से अच्छा है कि अपने स्टेट का प्रोडक्ट्स यूज़ करना है। यहाँ पे आपको स्पाइसेस वगैरह बहुत अच्छा मिल जाएगा। यहाँ पे पूरा डिस्प्ले किया गया है, आप अपने हिसाब से ख़रीद के ला सकते हो। और एक चीज़ मैंने नोटिस किया कि इनका प्राइसिंग बहुत ही ज़्यादा रिजनेबल है गाइस, तो आप लोग यहाँ से बेझिझक ख़रीद लेना। हल्दी वगैरह कंधमाल का जो होता है वो भी मिल जाएगा। रागी के काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। हल्दी के साथ साथ आपको अलग सारे कुछ मसाले वगैरह तो मिल ही जाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ आपको यहाँ पे कैश्यू वगैरह भी मिल जाएगा, काजू। Then इधर आपको नमकीन भी बहुत सारे वैरायटीज़ के मिल जाएंगे, सेव वगैरह, लेमन ग्रास का ऑयल भी यहाँ पे था। रागी का निमकी मिल रहा था, ये हम घर के लिए भी लेके आए हैं, ओनली सेवेंटी फाइव रुपीज़ था इसका प्राइस। Then office के लिए अगर आप बैग्स वगैरह लेना चाहते हो तो वो भी अवेलेबल है। लेमन ग्रास का ऑयल हम लोग पहले भी यूज़ कर चुके हैं तो वो काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग अपने घर के लिए बहुत सारा कुछ चीज़ें खरीद के ला सकते हो। टिफ़िन के लिए अगर बैग्स चाहिए तो ये भी मिल रहा था। डिस्पोजेबल प्लेट्स वगैरह मिल रहा था। और यहाँ पे एक छोटा सा सेटअप उन्होंने किया था जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। छोटे छोटे सारे कुछ चीज़ों को एक साथ रखा हुआ था तो काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रहा था। आप सब देख सकते हो मिट्टी के ग्लासेस रखे हुए हैं, मग्स रखे हुए हैं, कप्स है, बहुत सारा कुछ चीज़ें इधर रखे हुए थे। Then दोबारा से हमें ये ग्लास के ऊपर पेंटिंग देखने के लिए मिला जो कि हमारे कला का प्रेजेंटेशन है। Then जैसे कि मैंने बताया था ना, जूट्स के काफ़ी कुछ अच्छे अच्छे बैग्स मिल रहे हैं गाइस, तो यहाँ पे पूरा ऐसे लगाया गया है, आप लोग अगर चाहते हो तो ले आ सकते हो। एंड किसी ने मुझे अभी इंस्टाग्राम पे पूछा भी था कि ये सारे बैग्स कहाँ मिलेंगे, तो आप लोग सुन लीजिए ध्यान से कि इधर आप मिशन शक्ति बाजार में भी पा सकते हो। और यहाँ पे ये बैकड्रॉप के साथ एक ड्राइंग रूम का सेटअप था जो कि बहुत सुंदर लगा गाइस। Then यहाँ पे कुछ छोटे छोटे वॉल हैंगिंग्स भी हमें देखने के लिए मिले, सो पीसेस भी देखने के लिए मिले। कोकोनट सेल के ऊपर जगन्नाथ जी, बलभद्र जी एंड सुभद्रा जी का जो पेंटिंग किया जाता है वो सारा कुछ हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला। यहाँ पे एक बहुत सुंदर टेराकोटा का आर्ट रखा हुआ था, आप सब देख ही सकते हो कितना सुंदर और कितना बड़ा इसको बनाया गया है। देन ये हमारे पीपीली फेमस चांदुआ आर्ट भी रखा हुआ था और मिशन शक्ति बाजार का काउंटर इधर बीच में ही बनाया गया है। जो भी सारी चीज़ें आप लोग खरीदोगे उसका पेमेंट आपको यहीं पे ही करना पड़ेगा। तो हमने थोड़ा नमकीन वगैरह खरीदा था तो उसका पेमेंट मैं करने लगी। और चारों तरफ आपको कुछ ना कुछ छोटे छोटे स्टफ्स हो या फिर बड़े बड़े आर्ट हो, सब कुछ देखने के लिए मिलेंगे। ब्रासेस के काफ़ी कुछ चीज़ें, टेराकोटा, जो भी सारी चीज़ें मैंने दिखाया वो सारा कुछ यहाँ पे डिस्प्ले किया गया है गाइस, आप लोग ज़रूर जाना। पे हमारे कोणार्क चक्र को भी डिस्प्ले किया गया है। मुझे स्पेशली यहाँ पे आके काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा गाइस। बहुत दिनों से सोच रही थी कि जाऊँगी जाऊँगी, लेकिन टाइम नहीं मिल रहा था, लेकिन पहुँच गई हूँ तो आप सबके लिए ये वीडियो तो बनाना ही था मुझे, तो प्लीज़ वीडियो को बहुत सारा प्यार देना। देन यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत मिरर लगाया हुआ था और ये मिरर भी हैंडमेड है, इस तरह का मिरर भी बनता है मुझे नहीं पता गाइज़। तो अगर आप सब अपने घर को एक एस्थेटिक सा लुक देना चाहते हो तो इधर जाओ मिशन शक्ति बाजार में, ढेर सारा खरीदारी करो और अपने घर को ही अपना स्टूडियो बना लो। मुझे ऐसा फील हुआ वहाँ पे। देन ये एक प्लांट होल्डर था, बहुत सुंदर काम किया गया है इसमें, काफ़ी अच्छा लगा। देन मिशन शक्ति के बारे में इधर लिखा हुआ है और, अ, मिशन शक्ति का मीनिंग क्या है यहाँ पे लिखा गया है, तो आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। यहाँ पे एक बहुत सुंदर स्टोन एंड कुंदन आर्ट मुझे देखने के लिए मिला, एक मोर के ऊपर लगाया गया था तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सेल्स में भी काफ़ी कुछ ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड ये कलरफुल सा केटल, दिल एकदम गार्डन गार्डन हो गया ये सारा कुछ चीज़ें देख के। देन हम लोग ज्वेलरी के सेक्शन में आ गए थे। यहाँ पे आपको ट्राइबल ज्वेलरी वगैरह भी मिल जाएगा और हमारे कटक के फेमस तारकसी वर्क भी इधर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। देन ये सारी चीज़ देखने के बाद हम लोग patachitra के पास पहुँचे। patachitra कितना फेमस है और patachitra का क्या मान्यता है ये सबको पता होगा उड़ीसा के लोगों को। तो यहाँ पे वो सारा कुछ डिस्प्ले किया गया था, आप लोग अगर चाहते हो तो ये भी खरीदारी कर सकते हो गाइज। देन मुझे ना ये बहुत सुंदर सा फ्लोर लैम्प भी इधर देखने के लिए मिला। patachitra के साइड में ही आपको हैंडलूम का काफ़ी कुछ कलेक्शंस देखने के लिए मिलेगा। ट्राइबल ज्वेलरी के साथ साथ आप लोग यहाँ पे सुंदर सुंदर हैंडलूम साड़ी वगैरह भी खरीद सकते हो। आजकल एंटिक ज्वेलरी के साथ साथ हैंडलूम साड़ी के अभी बहुत ज़्यादा fashion चल रहा है, तो आप लोग इधर जाके वो सारा खरीदारी भी कर सकते हो। उसके साथ साथ संबलपुरी कुर्ता वगैरह भी यहाँ पे अवेलेबल था। देन गाइज अगर आप बैंगल्स खरीदना चाहते हो या फिर चांदी का ज्वेलरी खरीदना चाहते हो तो वो भी आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। तो ऐसे ही हमने बहुत सारी चीज़ें देखे, वहाँ पे कुछ खरीदारी किया और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, प्राउड फील हुआ कि हम लोग उड़ीसा से बिलोंग करते हैं। देन कुछ थोड़ा बहुत फोटोग्राफी हमने वहाँ पे किया और हम लोग बाहर आ गए थे। बाहर का व्यू आप सबको यहाँ पे दिखा रही हूँ। लोग यहाँ पे जाते हैं, एंजॉय करते हैं, खरीदारी करते हैं, कैफ़े को एंजॉय करते हैं, वहाँ पे Koraput coffee ट्राई करते हैं। तो आप लोग भी जल्दी से जाइए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ Mission Shakti Bazar को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर कीजिए और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना। बाहर आने के बाद हमने देखा कि यहाँ पे एक छोटा सा लॉन बनाया गया है। यहाँ पे अच्छे अच्छे कलरफुल फ्लावर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको मेंटेन किया गया है एंड चारों तरफ नीट एंड क्लीन भी था गाइस। तो प्लीज़ अगर आप जाते हो तो उसको गंदा मत कीजिएगा, ये मेरा रिक्वेस्ट है। तो कुछ ऐसा ही था मिशन शक्ति बाज़ार। अगर आप गए हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड ये है Koraput Coffee और ये पूरा बाज़ार का व्यू। तो गाइज़ प्लीज़ वीडियो को बहुत सारा प्यार देना, subscribe to my channel, like करना, शेयर करना। मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए enjoy this video and bye bye.